Hello students, study medium channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज का ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है ruhs के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल्स देने वाला हूँ इस एग्ज़ाम्स के रिगार्डिंग। इस एग्ज़ाम का फॉर्म का फ़ीस क्या रहता है, इस एग्ज़ाम को भरने में के लिए ट्वेल्थ का मार्क्स कितना होना चाहिए, इस एग्ज़ाम का जो एग्ज़ाम पैटर्न होता है वो क्या होता है, कौन-कौन से सब्जेक्ट से कितने कितने क्वेश्चंस आते हैं, कितने आवर्स का एग्ज़ाम होता है, पेपर का लैंग्वेज क्या होता है, नेगेटिव मार्क्स होता है या नहीं, इस फॉर्म को भरने के लिए एज क्राइटेरिया क्या होता है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इस साल का न्यू सिलेबस क्या है। तो पूरी जानकारी मिलेगी एक ही वीडियो में। तो वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो इस फॉर्म को सबसे पहले कौन कैंडिडेट भर सकता है? तो इस फॉर्म को भरने के लिए आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए। सबसे पहली बात ट्वेल्थ पास होना चाहिए। और ट्वेल्थ में आपका सब्जेक्ट क्या-क्या होना चाहिए, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। ट्वेल्थ में अगर आपका फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है और साथ में इंग्लिश है, ये जो इंग्लिश है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सबका नहीं होता है। तो जिनके पास ये P C B E subject है वही ये फॉर्म को भर सकते हैं, पहला कंडीशन। ओके, दूसरा कंडीशन क्या है कि ट्वेल्थ में आपका परसेंटेज कितना होना चाहिए, वो भी मैटर करेगा आपको इस फॉर्म को भरने के लिए। तो ट्वेल्थ का परसेंटेज क्या होना चाहिए, अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी के हैं, ठीक है, तो आपको 45% मार्क्स होना चाहिए ट्वेल्थ में। ओके, और अगर आप कैटेगरी से बिलोंग्स करते, कोई भी कैटेगरी से बिलोंग्स करते तो आपको 40% मार्क्स होना चाहिए ट्वेल्थ में। और आपका सब्जेक्ट होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश, ये इम्पॉर्टेंट है। और बोर्ड कोई भी हो आपका चलेगा, कोई भी यूनिवर्सिटी से आप ट्वेल्थ पास किए हो आपका चलेगा, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं इस एग्ज़ाम को भरने के बाद आपको इस एग्ज़ाम के लिए एज क्राइटेरिया एक डिफाइन किया गया कि कितने एज तक आप ये फॉर्म को भर सकते हो। तो एज की बात किया जाए तो इस फॉर्म को भरने का जो मिनिमम एज है वो है सेवनटीन ईयर। अगर आपका सत्रह साल नहीं हुआ तो आप ये फॉर्म को नहीं भर सकते, ओके। और मैक्सिमम एज कितना है, तो मैक्सिमम एज के लिए मैं आपको दो क्राइटेरिया बताऊंगा, एक मेल के लिए मतलब एक बॉय के लिए, एक गर्ल्स के लिए। तो मेल के लिए कितना होने वाला है, तो ये सत्रह से पच्चीस साल, ठीक है, मैक्सिमम पच्चीस साल। और गर्ल्स के लिए मतलब फीमेल के लिए ये कितना होना चाहिए, तो सत्रह से अट्ठाईस साल, ठीक है। सत्रह से अट्ठाईस साल अगर आपका एज हो रहा है तो आप ये फॉर्म को भर सकते हो आसानी से, कोई दिक्कत नहीं होने वाली, ठीक है। चलिए अब इस फॉर्म को भरने का फीस कितना होता है मैं आपको बता दूं, फीस, ठीक है, इस फॉर्म को भरने का फ़ी कितना होता है। तो अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी के हैं, ठीक है, अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी के हैं तो ये फॉर्म को भरने के लिए अट्ठारह सौ रुपये लगते हैं, ठीक है। और अगर आप कैटेगरी रिजर्व से हैं, category means S T S C, तो आपको ये फॉर्म नौ सौ रुपये में भरे जाएंगे, ठीक है। अगर अनरिजर्व हैं तो अठारह सौ, कैटेगरी से नौ सौ। ओके, समझ में आ गया। चलिए अब इस फॉर्म का एग्ज़ाम पैटर्न की बात कर लेते हैं। एग्ज़ाम पैटर्न मीन्स इस फॉर्म का एग्ज़ाम कैसा होने वाला है। तो सबसे पहली बात, ये जो एग्ज़ाम होगा वो आपका ऑफलाइन मोड होगा, ठीक है, कोई भी ऑनलाइन मोड नहीं होने वाला। ये अभी तक ऑफलाइन ही होता आ रहा है। ओके, फ्यूचर में अगर ऑनलाइन होगी तो अपडेट कर दिया जाएगा, ठीक है। ये ऑफलाइन मोड होने वाली है। इसमें आपको टोटल क्वेश्चंस हंड्रेड दिए जाएंगे। Total questions, number of questions hundred रहते हैं। किस किस सब्जेक्ट का एग्जाम होने वाला है, तो पी सी बी का एग्जाम होने वाला है, ठीक है। पी सी बी का, अगर Bsc Nursing की बात कर रहे हैं तो पी सी बी का, अगर अदर कोर्सेज की बात करें तो यहाँ पे पी सी एम का भी होता है, तो मैं पी सी बी का बात कर रहा हूँ। किस किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस आते हैं, तो फिजिक्स से आपके आते हैं ट्वेंटी थर्टी थ्री, केमिस्ट्री से आते हैं थर्टी थ्री और बायोलॉजी से आते हैं थर्टी फोर। टोटल कितने हो गए, हंड्रेड। एक क्वेश्चंस के एक मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। अब बात करें तो नेगेटिव मार्क्स, अगर आप एक गलत करते हो तो क्या नेगेटिव रहती है, तो यहाँ पे कोई भी नेगेटिव मार्क्स नहीं है, ठीक है, कोई भी नेगेटिव मार्क्स नहीं है। मतलब आप कितनों भी गलत करो आपका कोई भी मार्क्स नहीं काटे जाएंगे। एक क्वेश्चन सही करोगे तो एक नंबर मिलेगा और गलत करोगे तो कुछ भी नहीं काटे जाएगा, ठीक है। एग्ज़ाम का पेपर का लैंग्वेज, तो पेपर का लैंग्वेज क्या होता है, तो दो लैंग्वेज में पेपर होती है, पहला हिंदी, ठीक है, और दूसरा इंग्लिश। आपको जो अच्छा लग रहा है आप उसमें एग्जाम दे सकते हो, दोनों ही क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। चलिए यहाँ तक समझ में आ गया। अब मैं आपको बात कर लेता हूँ सिलेबस। तो सिलेबस क्या है, इस साल आपको पता होगा सिलेबस चेंज हो चुका है। इससे पहले जो सिलेबस था वो आपका राजस्थान बोर्ड का जो सेकेंडरी स्कूल का सिलेबस था वो चलता था, लेकिन इस साल से सिलेबस चेंज हो गया और जो सिलेबस है ना वो आर बी एस सी को कन्वर्ट करके कर दिया N C E R T, N C E R T, ठीक है। N C E R T syllabus आपका इस बार फॉलो करने वाली है गवर्नमेंट। ओके, चलिए सभी समझ में आ गया। अभी तक का जितना भी मैंने डिटेल्स बताया सारा का सारा एग्जाम पैटर्न के ऊपर था। अब मैं आपको बता देता हूँ सीट के ऊपर, सीट रिजर्व और अनरिजर्व। अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग्स करते हो, मान लो अगर आप राजस्थान से नहीं हो, अदर स्टेट से बिलोंग्स करते हो, और अगर आप राजस्थान से बिलोंग्स करते हो तो कितनी सीट आप लोगों की रिजर्व रहती है, ठीक है। तो राजस्थान वाले, सबसे पहले मैं राजस्थान वाले की बात कर लेता हूँ। राजस्थान वालों के लिए इस एग्ज़ाम में 85% सीट रिजर्व रहता है, ठीक है। मतलब अगर कोई कॉलेज में 100 सीट है तो 85 सीट राजस्थान के ही स्टूडेंट्स ले सकते हैं। और अदर स्टेट, कोई अदर स्टेट यूपी बिहार से कोई अगर इस फॉर्म को भरना चाहे तो उनके लिए भी ये सीट प्रोवाइड करते हैं 15%।
ठीक है, मतलब 15% सिर्फ अदर स्टेट वाले को ही मिलेगी और 85% राजस्थान वालों को ही मिलेगी, ठीक है। ये सीट का जो है ना कैटेगराइज है, जो रिजर्वेशन है उस टाइप से ये 15% सभी के लिए दिया जाता है, लेकिन अदर स्टेट में इतना नहीं दिया जाता है, राजस्थान में थोड़ा ज़्यादा ही दिया जाता है। ओके, तो I hope कि मैंने सारा आपको डाउट्स क्लियर करवाने की कोशिश की। अगर इसमें से कुछ भी अगर आपको छूट रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में बताना, आ, मैं आपको वहाँ रिप्लाई देने की ज़रूर कोशिश करूँगा, ठीक है। और इस एग्ज़ाम का फुल प्रिपरेशन हमारे चैनल में चल रहा है, लाइव क्लासेस चल रही है, आप लोग चैनल से जुड़ जाएं, चैनल को SUBSCRIBE कर लें और लाइव क्लासेस अटेंड करें। इस साल आपका एक सीट दिलाने की जिम्मेदारी हमारी है। और साथ में जो PDF नहीं लिए हमारा, वो PDF ले लो, पूरा 5000 क्वेश्चंस का PDF है, वो PDF खाली इनफ है आपका एग्ज़ाम पास कराने के लिए, ठीक है। तो ज़्यादा डिटेल्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगी। और हमारा टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।